नमस्कार, मैं क्रांति, मैं विशाखापट्टनम की निवासी हूँ, पर अभी मैं बेंगलुरु में रहती हूँ। तो ये मेरा कहानी है, कैसे मैंने अपना Covid19 के साथ मैं कैसे अपना जर्नी ट्रैवल की हूँ। तो बहुत लोगों ने मुझे पूछा कि मुझे, मैंने जो वीडियो रिलीज़ किया था तेलुगु और इंग्लिश में समझ में नहीं आ रहा, थोड़ा हिंदी में बताइए करके। तो मुझे लगा मेरा हिंदी उतना शुद्ध नहीं है, जितना हो सकता है मैं उतना बात करने की कोशिश करूँगी हिंदी में और बोल पाऊँ, बोलने की प्रयास करूँगी मेरा जो जर्नी था। तो पहले तो ये बताऊँगी कोई डरने की बात नहीं है, ऐसे करके भागने की बात भी नहीं है। तो ये थोड़ा सिम्टम्स आया था मुझे मई ट्वेंटियथ को, बीस तारीख को, मई बीस तारीख को 2020 में थोड़ा गले में पेन आना और थोड़ा बुखार जैसा फील होना जैसा हुआ था। तो दो तीन दिन मैंने कुछ किया नहीं, पर वो थोड़ा थोड़ा बढ़ने लगा। जब बढ़ने लगा तो मैंने आरोग्य सेतु में जाके अपना डिटेल्स अपडेट किया। करने के बाद मुझे एक अपडेट आया कि आप रिस्क में हो करके। जब रिस्क में हो करके आने से मैंने कांटेक्ट किया Covid19 के नंबर को। कांटेक्ट करने के बाद उन्होंने मुझे बोला ये यहाँ पे नियरेस्ट जो नज़दीकी Covid19 का सेंटर है वहाँ पे जाके आपका टेस्ट करवाओ करके। जैसे बताया जाता है वैसा होता नहीं है। तो जहाँ जब मैं वहाँ गई थी उन्होंने मुझे वो स्क्रीन टेस्ट कर किया और बोला कि आप ठीक हो, प्रॉब्लम नहीं है, ये नॉर्मल बुखार हो सकता है या ज़ुकाम हो सकता है करके मुझे तीन दिन के लिए मेडिसिन दवाई दे के भेज दिए। घर आई और मैंने तीन दिन का दवाई लिया, पर कुछ असर नहीं पड़ा। फिर से मैंने कॉल किया तो उन्होंने बोला फिर से ट्वेंटी सेवेंथ या ट्वेंटी एट्थ को मुझे फिर से वापस बुलाया वहाँ पे। वहाँ पे मैं गई थी, पर बहुत सारे लोग खड़े थे, बीस लोग से ज़्यादा खड़े थे टेस्ट के लिए, पर किसी का टेस्ट नहीं हुआ। उन्होंने बोला कि डॉक्टर नहीं है, एक ही डॉक्टर है, वो डॉक्टर भी नहीं है और वो स्क्रीनिंग टेस्ट का मशीन भी नहीं है। मुझे लगा टेस्ट यानी वहाँ पे ये जो ईयरबड जैसा रहता है, स्वैब टेस्ट करके नाक में और इसमें सैम्पलिंग्स लेके भेज देंगे, पर वहाँ पे वो कुछ नहीं होता, बस स्क्रीन टेस्ट होता है। तो वहाँ गई, उन्होंने बोला कल फिर से आओ, तो मैंने फिर से घर चली गई। नेक्स्ट डे फिर से मैं गई और मुझे फोर्स करना पड़ा कि मुझे टेस्ट देना है। उन्होंने मना कर दिया कि टेस्ट नहीं देना। देखिए ट्वेंटियथ से लेके बीस तारीख से लेके ट्वेंटी एट्थ मई तक मेरा टेस्ट नहीं हुआ।
मैं बहुत रिक्वेस्ट की डॉक्टर से कि प्लीज़ डॉक्टर मुझे करवाना है, मुझे डर लग रहा है, मैं अकेली रहती हूँ। बहुत रिक्वेस्ट करने के बाद एक फॉर्म में फिल करके एक स्टेटमेंट दिए कि स्वॉब टेस्ट का सैम्पलिंग्स कलेक्ट कर लो करके मेरे से। और मुझे गवर्नमेंट हॉस्पिटल जाने के लिए बताया गया। तो नियरेस्ट गवर्नमेंट हॉस्पिटल में गई थी जहाँ सैम्पलिंग्स लेते हैं। वहाँ पे 200 लोग से ज़्यादा खड़े थे और मुझे दो तीन घंटे रुकना पड़ा। रुकने के बाद फाइनली मेरा टेस्ट हुआ है। लास्ट किट बचा था, मेरा टेस्ट हुआ। बाकी लोग को फिर से और एक हॉस्पिटल जाने बोले। मेरा टेस्ट होने के बाद मुझे बोले 48 आवर्स यानी 48 घंटे मुझे आइसोलेशन में रखा जाएगा रिपोर्ट्स आने तक। पर वहाँ पे आइसोलेशन रूम नहीं था तो मुझे फिर से और एक गवर्नमेंट हॉस्पिटल जाने बोले। तो वहाँ मैं गई थी। वहाँ जाने के बाद फिर से मेरा टेस्ट किए आइसोलेशन रूम में रखने के, रखने से पहले। तो वहाँ पर भी मेरा टेस्ट हुआ और 48 आवर्स मुझे आइसोलेशन में रखा गया। रखने के बाद मुझे पहले हॉस्पिटल से रिपोर्ट आया कि मेरा नेगेटिव है। तो मुझे घर वापस जाने बोले। मैं घर आ गई। घर आने के बाद कुछ घंटों में मैंने मैं उससे पहले ही फेसबुक में थोड़ा अपडेट कर दी थी, मेरा तबीयत ख़राब है और मैं सैम्पलिंग्स दे के आई हूँ करके मैं अपडेट कर चुकी। तो बहुत सारे फ्रेंड्स मैसेजेस करने लगे, जान पहचान वाले मैसेज करने लगे और मेरा जो तेरह हज़ार फॉलोअर्स है फेसबुक में, वो लोग भी मैसेजेस करने लगे कि कैसी हो, क्या है। तो मैंने आ, मैं रिप्लाई करने से पहले ही मेरा you know negative करके जब आया मैं बहुत खुश हो गई, घर में बता दी। तो ये जब मैं सैम्पलिंग्स दी करके पता चला मेरी मम्मी का तबीयत ख़राब हो गया। नेगेटिव आने का न्यूज़ सुनी भी नहीं, उनका तबीयत ख़राब हो गया। फोर्टी एट आवर्स उनका घर में रहना प्रॉब्लम हो गया, मेरा भी, क्योंकि मैं अकेली रहती हूँ बेंगलुरु में। मैं अपने दो कुत्तों के साथ, पेट्स हैं मेरे, यहीं पे अकेली रहती हूँ और मेरे मम्मी पापा भाई सब लोग विशाखापट्टनम में हैं। तो वो लोग नहीं, यहाँ नहीं आ सकते, मैं वहाँ नहीं जा सकते। जब मैं फोर्टी एट आवर्स आइसोलेशन में थी, उनको बहुत डर लगने लगा। मेरा मम्मी का बीपी शुगर सब हाई हो गया। तो पापा उनको लेके हॉस्पिटल भागना शुरू हुआ इस कोविड सिचुएशन में। तो फाइनली जब नेगेटिव आया सब खुश हो गए, मेरी मम्मी का तबीयत थोड़ा ठीक होने लगा। तभी फिर से मुझे कॉल आता है दूसरे हॉस्पिटल से कि मेरा पॉजिटिव है। मेरा ऐसा लगा कि मेरे ऐसे लगता है ना कि पैरों तले ज़मीन खिसक जाना, वैसा हो गया था मेरा। तो अभी मैं क्या करूँ, मैं पापा को कॉल की, पापा को बोली पापा ऐसा ऐसा है। तो मेरे पापा बोले कि पहली तो एक बात याद रखना कि कुछ नहीं होगा, जैसा तेरा नाम है ना, वैसे तो जीत के आएगी। तो टेंशन मत ले। पर एक है कि हम लोग मम्मी को नहीं बताएँगे, क्योंकि मम्मी का हालत तो दो दिन से ख़राब है और उनको मैं संभाल नहीं पाऊँगा। उनको जैसे नेगेटिव बोला गया वैसे ही रखा जाएगा। तुम और मैं इसको फाइट करेंगे, पापा वहाँ से और मैं बेंगलुरु से। तो पहली बात बोले कि तुम फेसबुक में पहले जाओ और एक स्टेटस रख दो कि तुम नेगेटिव हो, ताकि लोगों को ना एक टेंशन नहीं रहेगी। और दूसरी बात, दे वो लोग तुम्हें पूछेंगे नहीं क्या हुआ क्या हुआ करके, रेगुलर मैसेज नहीं करेंगे। तो जो भी फ्रेंड्स हैं फेसबुक में, फैमिली फ्रेंड्स हैं, वो लोग मम्मी तक बात नहीं पहुंचाएंगे, तो इसीलिए नेगेटिव रखते, बाद में बोलेंगे क्या हुआ है, पर अभी तो नेगेटिव करके रखते मैसेज। तो मैंने स्टेटस में डाल दिया मेरा नेगेटिव है, तो सब लोग खुश हो गए, फेसबुक फ्रेंड्स खुश हो गए, मम्मी खुश हो गई, विशाखापट्टनम में जो मेरे दोस्त हैं, मम्मी पापा के फ्रेंड्स हैं, सब खुश हो गए। पर यहाँ मैं अकेली लड़ रही थी, वहाँ पे पापा अकेले लड़ रहे थे। उनको बताए बिना कैसे मेरे पापा मेरे से जब बात करते थे, घर के बाहर आके बात करते थे, और मैं यहाँ पे अकेली, पता नहीं कल को मुझे कुछ हो जाएगा तो ना माँ ना मेरे पापा ना भाई कोई मुझे देखने नहीं आ पाएगा। और मेरे दोनों यहाँ पे जो पेट्स हैं, मुझे मेरे ज़िंदगी है वो दोनों, वो दोनों कैसे घर मेरे मम्मी पापा के पास जाएंगे, बहुत कुछ मेरे दिमाग में चल रहा था। तो मैंने एक तो ठान लिया कि मैं इसको ना भगा के रहूँगी अपने से, मैं तो मरने वाली नहीं हूँ, मुझे तो वापस घर जाना है। तो मैंने अपना हेल्थ को बहुत अच्छी तरह से देखना शुरू किया। मेरा ट्रीटमेंट शुरू हो गया था, मैं घर में ही क्वारंटाइन हुई थी। घर में मुझे सी विटामिन सी, मल्टीविटामिन और बी कॉम्प्लेक्स तो रेगुलर then लेना पड़ता था। अपार्ट फ्रॉम that Covid का जो मेडिसिन है वो लेना पड़ता था। तो उसके अलावा मैं स्टीम लेती थी, दिन में पंद्रह बार भी कभी कभी स्टीम लेती थी और गर्म पानी पीती थी, गरम गरम और गरम गरम खाना। और मेरे पास तो वेजिटेबल्स ये सब उतना नहीं थे क्योंकि मैं बाहर नहीं जा पाती थी, जो था वो ही खाती थी। वो बोलते ना पानी में पानी और राइस बॉईल करके वो पानी पानी वाला जैसे ही खाना खाती थी मैं। दाल भी बिना तड़के के सादा दाल खाती थी क्योंकि टमाटर कुछ भी नहीं था घर पे। तो मेरा पॉजिटिव आया था सेकेंड जून को और नेगेटिव करके रिपोर्ट आया था टेंथ जून को। आठ दिन में मेरा नेगेटिव रिपोर्ट आया था। मैं ये बस यही बोलना चाहती हूँ, कोई डरो मत। ये आप जब अपना हिम्मत हार जाओगे ना तभी आपको ये अंदर से खा जाएगा। आप हिम्मत मत हारो। आप कोई भी इसको ना एक ज़ुकाम सर्दी जैसा ट्रीट करके, पर एक, एक नेक्स्ट लेवल का सर्दी और ज़ुकाम है ये, तो इसको आप गर्म पानी, गर्म चीज़ें खाओ और बाहर का कुछ मत खाओ। जिसको कोविड है टेंशन मत लो, आप फाइट करो।
आपको ये रिमेंबर होना, आपको ये याद रखना है कि आपके घर वाले आपके लिए वेट कर रहे हैं। आपको गिव, आप हिम्मत मत हारो, आप फाइट करो, उसको अपने से भगाओ। और जिसको कोविड नहीं है, वो इस चीज़ को बहुत आसानी से ये लेके घर बाहर जाके घूमना फिरना, कुछ भी टच करना, छूना, ये सब दूर दूर करो। आप मत करो ये सब। आप मास्क पहनो, सैनिटाइज़र यूज़ करो। बाहर जब भी आप जाओगे बहुत केयरफुली, ओनली जब ज़रूरी चीज़ें के लिए बाहर जाओ, ऐसे घूमने फिरने के लिए, बाहर वॉकिंग के लिए मत जाओ। अगर रेड जोन है, थोड़ा येलो जोन है, आप बाहर मत जाओ। थोड़ा ठीक है फिर भी वहाँ पे कुछ इश्यूज़ नहीं है, तभी आप बाहर वॉकिंग के लिए जाओ। हेल्थ का ख्याल रखो, इसको, इससे डरो मत, इससे भागो मत, पर आप अपना इम्यूनिटी पे काम करो। आप कोरोना का काढ़ा करके आता है जो आप यूट्यूब में देख के बना सकते हो, सारे नेचुरल चीज़ें हैं, उससे बनाओ और रात को सोने से पहले पी लो। और दिन में आठ ग्लास या दस ग्लास बड़े ग्लास में गर्म पानी पीना, लेमन जूस पीना, ऑरेंजेस खाओ। और ये जो मैंने बोला मल्टीविटामिन बी कॉम्प्लेक्स और सी विटामिन सी आप ले सकते हो, कोविड होने से लेना नहीं है, नॉर्मल लोग भी ले सकते हैं। ये बहुत आप अपना इम्यूनिटी बढ़ा रहे हो, क्योंकि ना वायरस किसी को भी आ सकता है। वो आ, क्या बोलते हैं, गोरा काला, आ, पैसा वाला या भिखारी, ऐसा कुछ नहीं देखता। वायरस किसी को भी आ सकता है, पर इम्यूनिटी होगा ना, वही जीत पाएगा, वही नॉर्मल हो पाएगा। आप ना कोरोना से डरो मत। न्यूज़ में ना थोड़ा बड़ा चढ़ा के बोल रहे हैं, मेरे भी कुछ दो दोस्त मर चुके हैं कोविड से, मेरे पापा के भी दो दोस्त मर चुके हैं कोविड से। तो वो जब जो मरते हैं ना, वो अपना हिम्मत हारते हैं, पहली चीज़। दूसरी चीज़, वो अपना ख्याल नहीं रख रहे हैं। और तीसरी, थोड़ी मेडिकल नेग्लिजेंस भी चल रही है। मेडिकल नेग्लिजेंस हो, कुछ भी हो, इम्यूनिटी है ना, आप जीत सकते हो। तो इम्यूनिटी में काम करो, आप अच्छा खाना खाओ, टाइम पे वर्कआउट करो, घर में ही वर्कआउट करो, थोड़ा योगा कर लो, मेडिटेशन कर लो, थोड़ा बिल्डिंग में ही स्टेप्स ले लो, थोड़ा ऊपर नीचे चढ़ो आप, और अच्छा खाना खाओ, बाहर का स्विगी जोमेटो भूल जाओ। ये सारे काम आप करोगे ना, आप जीत जाओगे। डरने की कोई बात नहीं है, क्योंकि मैं अकेली लड़ चुकी हूँ ना, ये अकेले इस घर पे, किसी ना किसी के साथ मैं अकेली, ये अगर मैं उसे जीत के नेगेटिव हो सकती हूँ, तो जो लोग अपने फैमिलीज़ के साथ हैं वो तो ऐसे ही नॉर्मल हो जाएंगे। जो भी डेथ केसेस आप न्यूज़ में पढ़ रहे हो, उनको ना तो ऑलरेडी हेल्थ इश्यूज़ है उनमें, तो इसीलिए ऐसा हो रहा है। तो आप सब लोग जिसको हेल्थ इश्यूज़ हो या ना हो, इम्यूनिटी पे काम करो, अपना इम्यूनिटी लेवल बढ़ाओ, बूस्ट करो, अच्छे चीज़ें, च्यवनप्राश खाओ, बहुत अच्छे अच्छे चीज़ें हैं जो आपके इम्यूनिटी को बढ़ा सकती हैं, ये सब करो। और दूसरी बात, बहुत सारे लोग अपने घर में पालतू कुत्ते हैं ना, उनको, जानवर हैं, उनको ना डर के मारे बाहर उनको छोड़ दे रहे हैं। मत करो। मैं भी तो कोविड पेशेंट थी और मेरे दो दो कुत्ते थे घर पे। ना उनको कुछ हुआ, ना मुझे कुछ हुआ। तो उनको छोड़ो मत, वो हमारे अलावा नहीं you know हमारे बिना वो नहीं जी पाएँगे। उनको दूर मत करना, छोड़ना मत रोड पे इस समय। उनको अपने साथ अपना फैमिली जैसा ट्रीट करो। उनको, उनके उनके, उनसे हमें कुछ नहीं होगा, हमारे से उनको कुछ नहीं होगा। उनको हफ़्ते में एक बार नहला दो, क्योंकि वायरस जो सरफेसेस में होता है ना, उनके भी फर में हो सकता है, क्योंकि आप उसको छू रहे हो ना तो उसको ऐसे नज़दीक ले रहे हो तो वायरस उसके फर में हो सकता है, बालों में। तो वॉश उनको ना हफ़्ते में एक बार नहला दो। तो ऐसी चीज़ों में आप थोड़ा कंसंट्रेट करोगे, सब ठीक होगा। टेंशन मत लो, जैसे मैंने बोला stay fit and stay healthy बस अच्छा खाओ और अच्छा अपना तंदुरुस्त रखो। ओके नमस्कार।